अभी और उसके बाद अगर मैया सम्मान सही में अगर सम्मान की योजना है तो मुख्यमंत्री Hemant soren जी से हम कहना चाहेंगे कि आप एक काम कीजिए, कल्पना सोरेन जी जो उनकी पत्नी है उन्हें विधायक का चुनाव नहीं लड़ाइए, उनको भी 1000 रुपया महीना महीना दीजिए, हम लोग मानेंगे महिला सम्मान। ये तो गजबे लीला है, ये गजबे लीला नहीं है कि राजा के घर की बहू बेटी महारानी बने। राजा यानी Hemant soren जैसे लोग, सुदेश महतो, बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा जैसे लोग, यानी राजा के घर की बहू बेटी महारानी बनेंगी और जनता की बहू बेटी नौकरानी बनेंगी। यही झारखंड की तस्वीर है। ये नौकरानी नहीं तो क्या हुआ, 1000 रुपए के लिए 10 घंटा आप लोग लाइन में खड़ा रहे कि नहीं? 1000 रुपए के लिए आप लोग 10 घंटा लाइन में खड़ा रहे कि नहीं दीदी लोग? आप बताइए, उससे ना साग सब्जी होगा, ना दवा दारू होगा, ना राशन का सामान होगा और ना ही आपके श्रृंगार का सामान होगा। श्रृंगार में लिपस्टिक, पाउडर, काजल होगा। और उसके बाद भी चलिए ठीक है, उसके बाद अगर हो भी गया तो बताइए ना, हम लोगों ने 1000 रुपए लेने के लिए झारखंड राज्य बनाया था। क्या तमाड़ की धरती से आंदोलन नहीं हुआ है क्या? झारखंड अलग करने के लिए तमाड़ की धरती से आंदोलन हुआ है कि नहीं हुआ है? आपके बाप दादा पुलिस की लाठी खाए हैं कि नहीं खाए हैं? आपके बाप दादा जेल गए हैं कि नहीं गए हैं? आपके बाप दादाओं ने अंग्रेजों का मुकाबला किया है कि नहीं किया है? तो क्यों किया है? 1000 रुपया पाने के लिए, भीख मांगने के लिए नहीं ना। तो सरकार को बता दीजिए कि 1000 रुपया आप अपनी पत्नी को दे दीजिए, 1000 रुपया अपनी भाभी को दे दीजिए, मैया सम्मान आप अपने घर में दीजिए। हमें देना है तो हमें नौकरियां दीजिए, 1932 के खतियान के आधार पर नीति दीजिए, हमें बेहतर नियोजन नीति दीजिए। हमने झारखंड राज 1000 रुपए भीख मांगने के लिए नहीं लिया है, हमारे बाप दादा ने झारखंड राज हक अधिकार के लिए लिया है। इसलिए तमाम लोगों से कहना चाहेंगे, आज 24 साल के बाद इस राज्य में एक बदलाव की किरण दिख रही है और इस बदलाव की किरण के साथ समझौता मत कीजिएगा। इस बार अपना बहुमूल्य वोट JLKM के पक्ष में, तमाड़ से दमयंती मुंडा जी के पक्ष में देकर कैंची छाप नंबर 5 में मुहर लगाकर उन्हें विजयी बनाइएगा, ताकि दमयंती मुंडा नहीं, आपकी जैसी हजारों बहनें, आपकी जैसी हजारों माताएं, उनको विजय मिलेगी। ये दमयंती मुंडा की जीत नहीं होगी, क्योंकि ये अर्जुन मुंडा के परिवार से नहीं है। दमयंती मुंडा और अर्जुन मुंडा में रिश्ता नहीं है।
हाँ, वो एक समाज के हैं, वो अलग बात है, लेकिन दमयंती मुंडा और अर्जुन मुंडा में रिश्ता नहीं है। इसलिए दमयंती मुंडा की जीत एक आम महिला को ताकत मिलेगा। इसी भीड़ में से कोई बहन बैठी है जो कल को बोल सकती है कि दमयंती मुंडा अगर विधायक बन सकती है तो हम भी बन सकते हैं। लेकिन कल्पना सोरेन के बनने से कितनी बहन ने कहा कि हम विधायक बनेंगे? अर्जुन मुंडा की बीवी बन जाएगी तो कितने लोग कहेंगे हम विधायक बनेंगे? रघुवर दास की पुतोह बन जाएगी तो कितने लोग कहेंगे हम विधायक बनेंगे? सुदेश बाबू की मौसी बन जाएंगी तो कितने महिलाएं कहेंगे हम विधायक बनेंगे? एक भी नहीं, क्योंकि मालूम है वो राजघराने से, इसलिए वो विधायक बनने जा रही है। वो राजघराने से इसलिए उनको टिकट मिलता है। इसलिए आज अगर आम गांव के बारे में आपको सोचना है, अगर गांव की आम महिला के बारे में आप सोचते हैं तो दमयंती मुंडा उसका एक प्रमाण है, उसका एक उदाहरण है। इन्हें भारी से भारी मतों से विजयी बनाए और केवल ये जीत इनकी नहीं होगी, जीत झारखंडियत की होगी, जीत खतियान की होगी, जीत हक अधिकार की होगी, जीत झारखंड के पहचान की होगी। किसी भी प्रकार से लोभ लालच में नहीं, डर और भय से नहीं, अपनी इच्छा से आपको वोट करना है। मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाऊंगा, क्योंकि वोट के समय ऐसा होता है। एक बुजुर्ग आदमी थे, उनके पास एक नेताजी आए और उस नेता ने कहा कि बाबा आप मुझे अपना वोट दीजिए, बदले में मैं आपको कुछ रुपए दूंगा, कुछ पैसा दूंगा वोट के बदले। तो बाबा जी ने कहा कि देखो बाबू, हम पैसा तो नहीं लेंगे, इस पैसे से तुम मुझे एक बैल खरीद के ला के दो, खेती बाड़ी का दिन है। वो नेता मार्केट में चला गया, 5000 रुपए दे रहे थे बाबा जी को। वो मार्केट में चला गया, मार्केट में जाने के बाद बैल खोजा तो बैल कहीं नहीं मिला, 5000 में बैल नहीं मिलता है। वो शाम को वापस आ गया, बोला बाबा बैल तो नहीं मिला। तो फिर बाबा जी ने कहा कि बेटा एक काम करो, तुम जाओ इससे का पटरू छगरी खसी पटरू कुछ लेके आओ। वो फिर मार्केट में गया तो 5000 रुपए में खसी पठा भी नहीं मिला। फिर शाम को आया, बोला बाबा इस पैसा से तो खसी पठा भी नहीं मिला। बोला बेटा एक काम करो, हम बूढ़ा आदमी है, मेरा बेटा लोग बाहर में रहता है, तो जाओ कम से कम कुत्ता खरीद के ला दो, दरवाजा में रखेंगे। वो नेता फिर से गए, नेताजी गए मार्केट घूमे, उस रुपए में उनको कुत्ता भी नहीं मिला। वो फिर वापस आए, बोला बाबा इस रुपया से कुत्ता भी नहीं मिला। तब बूढ़े ने कहा कि नेताजी, जिस पैसे से आप बैल नहीं खरीद पाए, जिस पैसे से आप बकरा नहीं बकरी नहीं खरीद पाए, जिस पैसे से आप कुत्ता बिल्ली नहीं खरीद पाए, उस पैसे से इंसान का सौदा करने आए, ये तो गलत बात है, ये तो गलत बात है ना। बताइए, जिस पैसे से आप बैल नहीं खरीद पाए, बकरी नहीं खरीद पाए, कुत्ता नहीं खरीद पाए, आप इंसान के वोट को खरीदने आए हैं, जो इंसान की जिंदगी के बाद भी कीमती होता है।
आपका वोट आपके लिए नहीं है, आपके बच्चों के लिए भी है। आप अगर कुछ हो भी जाता है, आप दुनिया को छोड़ के चले भी जाते हैं और आपके वोट से अगर अच्छा काम होता है, अच्छा स्कूल अच्छा कॉलेज बनता है, तो आपके नाती आपके पोते उसमें पढ़ाई करेंगे और याद करेंगे भाई कौन जमाने में इस कॉलेज को बनाया गया है। तो आपका अच्छा वोट आपकी जिंदगी के बाद भी कायम रहता है। वोट करेगा, यही संदेश लेके आप सबों के बीच आए हैं। आज सबसे पहला बात, आज हम लोग वोट क्यों करते हैं? हम लोग प्रत्येक 5 साल में 2 बार वोट करते हैं। ऐसे वोट तो हम लोग पंचायत के चुनाव के लिए भी करते हैं, लेकिन अगर मूल रूप से देखा जाए तो हम लोग 2 टाइम वोट करते हैं। एक समय लोकसभा के चुनाव में वोट करते हैं और दूसरा हम लोग विधानसभा के चुनाव में वोट करते हैं। वोट हम लोग इसलिए करते हैं कि जिसको हम लोग वोट देते हैं उसे केवल वोट नहीं देते हैं, उसके हाथों में, उसके कंधों में 5 साल की जिम्मेदारी देते हैं। 5 साल के लिए अपने बच्चों का, अपने देश का, अपने राज्य का भविष्य देते हैं। इसीलिए हमारा केवल वोट नहीं होता है, उन्हें हम एक जिम्मेवारी देते हैं जिन्हें हम वोट देने का काम करते हैं। लेकिन आज जो लोग हमारा वोट लेके जाते हैं, आपके तमाड़ के विधायक के बारे में सुनने को मिला, ये कुर्सी में केवल शिलान्यास करते हैं और जैसे ही घर जाते हैं कुर्सी भी गायब हो जाता है और उनके शिलान्यास का बोर्ड भी गायब हो जाता है। इस प्रकार के विधायक यहाँ चुने जाते हैं। हम वोट अपने बेहतर भविष्य के लिए करते हैं। हम वोट इसलिए करते हैं कि हमारे गांव में पक्की सड़कें आएंगी। हम वोट इसलिए करते हैं कि हमारे गांव में 18 से 20 घंटा बिजली आएगा। हम वोट इसलिए करते हैं कि हमारे गांव में स्वच्छ पानी आएगा। हम वोट इसलिए करते हैं कि हमारे पंचायत में शिक्षा की किरण आएगी, बच्चों को पढ़ने लिखने के लिए स्कूल की व्यवस्था होगी। वोट हम इसलिए करते हैं कि अच्छे अस्पताल की व्यवस्था होगी। वोट हम इसलिए करते हैं कि नौजवानों को नौकरियां मिलेंगी, रोजगार मिलेगा, इसलिए हम वोट करते हैं। लेकिन आज केवल और केवल कुछ परिवारों का फायदा हुआ है आज। और चूंकि तमाड़ की बात करें तो हमने तमाड़ से दमयंती दी को मैदान में उतारा है। एक बात याद रखिएगा, ये आपको तय करना है, क्योंकि आज दमयंती मुंडा के साथ साथ हजारों लाखों लड़कियों को एक मौका मिलेगा, हजारों लाखों लड़कियों को एक मौका मिलेगा आगे आने का। नहीं तो आप भी जानते हैं, ऐसा बात नहीं है कि बाकी पार्टी में लड़की लोग चुनाव नहीं लड़ रही है, लेकिन वो कौन लड़की है? किसी राजा के घर की है। ऐसा नहीं कि जेएमएम से लड़कियां चुनाव नहीं लड़ रही है, वहां भी लड़ रही है, वहां भी महिलाएं चुनाव लड़ रही है, लेकिन कौन लड़ रही है? कल्पना सोरेन, जो मुख्यमंत्री की पत्नी।
ऐसा नहीं है कि बीजेपी से महिलाएं चुनाव नहीं लड़ रही हैं, बीजेपी से भी महिलाएं चुनाव लड़ रही हैं। कौन लड़ रही है? अर्जुन मुंडा की पत्नी लड़ रही है और पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की पत्नी पुतहू लड़ रही है। ऐसा नहीं है कि आजसू पार्टी से, ऐसा नहीं है कि आजसू पार्टी से महिला चुनाव नहीं लड़ रही है, लड़ रही है। कौन लड़ रही है? हमारे सुदेश बाबू की मौसी लड़ रही है। ऐसा नहीं है कि कांग्रेस पार्टी से चुनाव लड़की या महिला नहीं लड़ रही है, लड़ रही है, लेकिन कौन लड़ रही है? पूर्व कृषि मंत्री योगेंद्र प्रसाद की बेटी लड़ रही है। सभी राजनीतिक दलों से लड़कियां, महिलाएं मैदान में चुनाव लड़ रही हैं। बंधु तिर्की की बेटी चुनाव लड़ रही है, लेकिन jairammahto की खासियत है, गांव के गरीब महिला दमयंती मुंडा चुनाव लड़ रही है। ऐसा नहीं है कि बाकी पार्टियों में महिलाएं चुनाव नहीं लड़ रही है, बीजेपी में भी महिलाएं चुनाव लड़ रही हैं, आजसू में भी महिलाएं चुनाव लड़ रही हैं, कांग्रेस में भी महिलाएं चुनाव लड़ रही हैं, जेएमएम में भी महिलाएं चुनाव लड़ रही हैं, लेकिन वो या तो विधायक की बेटी है, या तो विधायक की पत्नी है, या तो विधायक की मौसी है। इसलिए अब आपको तय करना है कि भारत देश जिसे हम लोकतांत्रिक देश कहते हैं, भारत देश जिसे हम प्रजातांत्रिक देश कहते हैं, भारत देश जिसे हम गणतांत्रिक भारत कहते हैं, उसे प्रजातांत्रिक बना के रखना है या उसे राजतंत्र बनाना है, ये जनता को तय करना है। यदि प्रजातंत्र बनाना है, यदि प्रजा का शासन चलाना है, यदि प्रजा की बात होगी, यदि प्रजा का राज चलाना है, तो याद रखिएगा कल्पना सोरेन, सीता सोरेन और सुनीता चौधरी और अर्जुन मुंडा की पत्नी जैसी महिलाएं नहीं, गांव के गरीब महिला दमयंती मुंडा जैसी बेटियों को मौका दीजिए, तभी लोकतंत्र बचेगा, तभी लोकतंत्र जिंदा रहेगा। हमें उन महिलाओं से कोई शिकायत नहीं है। हमने पहले कहा हमारा पार्टी किसी महिला को लेकर कोई किसी प्रकार का आलोचना प्रति मैंने उस विषय पे बात नहीं करता, लेकिन हम एक उदाहरण दे रहे थे कि जो भी महिलाएं चुनाव लड़ रही हैं वो राजघराने से संबंध रखती है। राजघराना का मतलब विधायक का परिवार, सांसद का परिवार, और वो लोकतंत्र की अच्छी निशानी नहीं है। इसलिए आज अगर लोकतंत्र की अच्छी निशानी को आपको देखना है तो JLKM पार्टी में आके देखिए, चाहे वो दमयंती मुंडा हो या कोई और प्रत्याशी हो, हम लोगों ने ऐसे प्रत्याशियों को मैदान में लेकर आए हैं जो गांव गरीब मजदूर किसान परिवार की बेटी है, किसान मजदूर परिवार के बेटे हैं। इसलिए आप सभी से आग्रह है कि आप ये जीत दमयंती मुंडा की नहीं होगी, ये जीत JLKM jairammahto की नहीं होगी, ये जीत हजारों लाखों युवाओं की, किसानों की, मजदूरों की होगी।